डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन क्लास ज्योग्राफी में। आज का हमारा अध्ययन विषय है कृषि भूगोल और इसमें हमारा जो अध्ययन टॉपिक है वो है कृषि भूगोल का अन्य विषयों के साथ संबंध। इसमें हम अध्ययन करेंगे कि कृषि भूगोल का कौन कौन विषय के साथ संबंध स्थापित हो सकता है। तो आप सभी को स्पष्ट है कि कृषि भूगोल का पहला संबंध किससे होता है? मृदा विज्ञान से। इसके बाद सस्य विज्ञान से, यानी कि फसल विज्ञान से। फिर है पशुपालन विज्ञान, क्योंकि कृषि के साथ पशुपालन भी किया जाता है। पौध विज्ञान, क्योंकि कृषि कार्य जो हम करते हैं वो पौधे के रूप में करते हैं, उसका वृक्षारोपण टाइप का उसको क्या करते हैं हम लोग, कृषि कार्य करते हैं। पौध संरक्षण, अर्थशास्त्र, इन सभी से ही क्या है, कृषि भूगोल का अंतर संबंध है। तो इन्हीं को हम इसमें अध्ययन करेंगे। हम डायग्राम से माध्यम से इसको पहले अध्ययन कर लेते हैं, इसके बाद इसका व्याख्या का अध्ययन करेंगे। तो चलिए अध्ययन करते हैं कृषि भूगोल का कौन कौन से विषय के साथ संबंध है। यह क्या है, हमारा कृषि भूगोल है। एक तरफ क्या है, अर्थशास्त्र है, दूसरी तरफ कृषि विज्ञान है। ये दो तथ्य है ना इसमें। अब इनका अंतर संबंध किन किन विषयों के साथ है, इसका अध्ययन करते हैं हम लोग। सबसे पहले किसके साथ इसका संबंध है, कृषि और जलवायु विज्ञान के साथ। वो कैसे, कृषि क्या होता है, जो कृषि का कार्य होता है वो एक निश्चित जलवायु में होता है, उसके लिए आवश्यक तापमान होती है, एक निश्चित जल की आवश्यकता होती है। फिर क्या है, कृषि और भूमि आकार की। आप सभी को पता है कि एक निश्चित भूमि आकार की में कृषि कार्य संपन्न होता है। एक छोटे क्षेत्र है, ज़्यादा छोटे क्षेत्र में भी हम कृषि नहीं कर सकते, एक निश्चित क्षेत्र में कृषि कर सकते हैं। वो भी कैसे, हम पर्वत पठार मैदान ये क्षेत्र है, आकार की बोला गया है, भूमि आकार की, इसमें क्या आता है, पर्वत पठार और मैदान आता है। हम किसमें कृषि कर सकते हैं, मैदानी क्षेत्र में अधिक कृषि कर सकते हैं। जो पठारी क्षेत्र है उसमें क्या हो सकता है, जो पठारी उसमें कम कृषि और पर्वतीय क्षेत्र में ढलान होने की वजह से इसमें कृषि कार्य संपन्न नहीं कर सकते। इस प्रकार क्या है, कृषि भूमि जो भू आकार की है इसका भी अंतर संबंध है। फिर क्या है, कृषि और रसायन शास्त्र है। वो कैसे, कृषि कार्य में क्या होता है, एक निश्चित खाद्य की आवश्यकता होती है जो पौधे को विकास या गति प्रदान कर सके, तो उसके लिए विभिन्न प्रकार के रसायन फर्टिलाइजर की आवश्यकता होती है। इस प्रकार से जिसका अध्ययन हम किसमें करते हैं, रसायन शास्त्र में करते हैं। मृदा परीक्षण भी किसके माध्यम से होता है, रसायन शास्त्र के माध्यम से। और उसमें कृषि कार्य करते हैं तो उसमें क्या होता है, बीमारी वगैरह आ जाते हैं, उनका भी अध्ययन और सॉल्यूशन किसमें हमको मिलता है, रसायन शास्त्र में मिलता है। इस प्रकार से क्या है, कृषि और रसायन शास्त्र अंतर संबंधित है। फिर है कृषि और मृदा विज्ञान। तो कृषि कार्य के लिए मृदा बहुत ही आवश्यक है। क्यों, कृषि का जो आधार है वो क्या है, वो मृदा ही है। मृदा में ही कृषि का उत्पादन किया, कृषि का उत्पादन किया जाता है। तो ये क्या है, मृदा विज्ञान सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि मृदा का जो अध्ययन है वो किसमें होता है, मृदा विज्ञान में। और कृषि में भी मृदा का आवश्यक अध्ययन किया जाता है, क्योंकि अलग अलग कृषि के लिए अलग अलग प्रकार की मृदा उपयुक्त होती है। पशुपालन के लिए जिस क्षेत्र में क्या होता है, घास की उत्पादन अधिक होता है उन क्षेत्र में करते हैं। जिस क्षेत्र की मिट्टी जो है उपजाऊ होती है अनाज उत्पादन के लिए होता है, इस प्रकार से। फिर है कृषि और वनस्पति शास्त्र। कृषि हम किसके रूप में करते हैं, पौध के रूप में करते हैं, वनस्पति के रूप में करते हैं। तो इसके संबंध में हमें कैसे ज्ञान होगा, उर्वरक प्रकार की अलग अलग प्रकार की कृषि, अलग अलग प्रकार के फसल होते हैं, तो उनका अध्ययन वनस्पति शास्त्र में किया जाता है कि इस प्रकार का जो उर्वरक कृषि है या वनस्पति है वो इस जलवायु दशा में पाई जाती है और इस जलवायु दशा में ये उपयुक्त होंगे। इस प्रकार से वनस्पति शास्त्र के साथ इसका घनिष्ठ संबंध है। फिर क्या है, कृषि और समाजशास्त्र। कृषि और समाजशास्त्र इसका क्या संबंध है, तो आप सभी को पता है कि कृषि कार्य कौन करता है, मानव करता है। और उसके लिए क्या आवश्यक होती है कृषि कार्य के लिए, मजदूर की भी आवश्यकता होती है। कृषि को देख रेख के लिए किसकी आवश्यकता होती है, लोगों की आवश्यकता होती है, पशुओं से बचाने के लिए या बीमारियों से बचाने के लिए। तो इस प्रकार से समाजशास्त्र और इसका भी घनिष्ठ संबंध है। कृषि जो उत्पादित माल है उसका उपभोग कौन करता है, समाज करता है, समाज के लोग करते हैं। इस प्रकार इसका अंतर संबंध है। फिर क्या है, कृषि और जनांकिकी का। कृषि और जनांकिकी का अंतर संबंध कैसे है, कृषि और जनसंख्या वो कैसे एक दूसरे से संबंधित है। आप सभी को पता है कि वर्तमान में क्या हो गया है, जनसंख्या बहुत तीव्र गति से बढ़ रहा है। जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रहा है वैसे वैसे क्या हो रहा है, कृषि के उत्पादकता में भी क्या हो रहा है, उसमें अधिकता आ रही है। वो लोग क्या कर रहे हैं, एक छोटे से क्षेत्र में ही अधिक उत्पादन प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हैं अलग अलग टेक्निकों के द्वारा। तो इस प्रकार से कृषि और जनांकिकी भी क्या है, एक दूसरे से अंतर संबंधित है। फिर कौन सा है, इसके बाद है कृषि और अर्थशास्त्र। तो आप सभी को पता है कि कृषि उत्पादन के बाद हम क्या करते हैं, उसका व्यापार करते हैं, यानी कि उसको उत्पादित करने के बाद उसको हम क्या करते हैं, बाजार में ले जा करके बेचते हैं। तो बाजार में ले जा करके बेचते हैं तो वो क्या हो जाएगा, अर्थशास्त्र से संबंधित हो जाएगा। हमको क्या मिलता है उससे, अर्थ मिलता है, यानी कि आय मिलता है, पैसा मिलता है जो कृषि उत्पादन होता है उनसे, चाहे वो पशु के रूप में उत्पादित किए हो या खाद्यान्न के रूप में उत्पादन करो, आप बाजार में उसे लेकर के जाओगे तो आपको उससे क्या प्राप्त होगा, आय प्राप्त होगा। इस प्रकार से ये किससे संबंधित हो गया, कृषि भूगोल का संबंध अर्थशास्त्र से होता है। इसके बाद क्या है, कृषि भूगोल और राजनीति शास्त्र। तो कृषि भूगोल और राजनीति शास्त्र का संबंध कैसे है ये बताइए। तो आप सभी को पता है कि वर्तमान में क्या हो रहा है, जो किसान वगैरह है वो अपनी जो कृषि उत्पादन है उसको उसको क्या करने के लिए, विपणन करने के लिए सरकार से अनेक मांगे रख रही हैं।
क्योंकि उनको अपने उत्पादन का उचित दाम नहीं मिल पा रहा है और सरकार भी क्या करता है, अपनी राजनीतिक शासन को व्यवस्थित बनाए रखने के लिए इन किसानों की डिमांडों को पूरी भी करती है। किसानों के विकास के लिए क्या करते हैं, अलग अलग राजनीतिक नीतियाँ बनाती है, जिसके आधार पर उनको अलग अलग सुविधाएँ प्रदान की जाती हैं, विपणन की सुविधा प्रदान की जाती है। इस प्रकार कृषि भूगोल, राजनीति शास्त्र एक दूसरे से संबंधित है। फिर क्या है, कृषि और परिवहन भूगोल, ये कैसे एक दूसरे से संबंधित है? कृषि उत्पादन को बाजार तक के, बाजार केंद्र तक के ले जाने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? हमको एक वाहन की आवश्यकता होती है। इस वाहन में हम क्या कर सकते हैं, अपने जो कृषि उत्पादित माल है उसको भर करके ले जाते हैं, कहाँ? मार्केट ले जाते हैं। तो इसके लिए क्या है, परिवहन भी आवश्यक है। फिर एक कृषि भूगोल और औद्योगिक भूगोल, तो ये एक दूसरे से कैसे संबंधित है? आप सभी को पता है कि कृषि उत्पादन को हम कहाँ ले जाते हैं, मार्केट में ले जाते हैं। उनका अलग अलग क्या करते हैं, जो कच्चे माल के रूप में उत्पादित है खाद्यान्न है उसको क्या करते हैं हम अलग अलग पकवान बनाकर बेचते हैं, वो उद्योग से संबंधित हो गया। फिर पशुपालन है, तो पशुपालन करने के बाद हम क्या करते हैं उसको, फिर उसको क्या करते हैं, व्यापार के रूप में प्रयोग करते हैं। उन पशुओं को क्या करते हैं, बेचते हैं। फिर उन पशुओं का क्या होता है, अलग माल उत्पादित करके या खाद्यान्न सामग्री बना करके अलग से उनका उद्योग में स्थापना की जाती है। तो इस प्रकार से ये संबंधित है। फिर क्या है, कृषि और इतिहास। तो कृषि और इतिहास का क्या संबंध है? देखिए, कृषि प्रारंभ में कैसे होता था, वर्तमान में उसका स्वरूप इस प्रकार से कैसे हो गया, इन सभी का अध्ययन हम किसमें करते हैं, इतिहास, कृषि ऐतिहासिक में करते हैं, यानी कि कृषि इतिहास भूगोल में करते हैं हम लोग। तो ये इस प्रकार से ये क्या है, एक दूसरे से संबंधित है। इस प्रकार से इन सभी विषयों के साथ कृषि भूगोल का अंतर संबंध स्थापित होता है। अब इनकी व्याख्या का अध्ययन कर लेते हैं हम नीचे, ताकि आपको नोट्स तैयार करते वक्त भी कोई दिक्कत ना हो। सबसे पहले है कृषि भूगोल और जलवायु विज्ञान, ये कैसे एक दूसरे से संबंधित है, इनकी व्याख्या देखते हैं। तो कृषि को प्रभावित करने वाले भौतिक कारकों में कौन कौन से है, जलवायु के प्रमुख तत्व है, जो क्या करते हैं, पौधों को विकसित होने में जलवायु का सहयोग आवश्यक है। जो संयुक्त राज्य अमेरिका, उसमें कृषि पेड़िया का जो उद्भव हुआ है वो किसमें होता है, विशिष्ट जलवायु द्वारा ही निर्धारित होता है। फसलों का विकास एवं वितरण प्रतिरूप इसी के द्वारा क्या होता है, निश्चित होता है। जिस क्षेत्र में कृषि के लिए आवश्यक जलवायु की वर्षा होगी उस क्षेत्र में कृषि प्रतिरूप क्या होगा, संकेंद्रित होता है। इसके अंतर्गत क्या आता है, तापमान, वर्षा, आर्द्रता, हवा, ओला, पाला, ये सभी है जिनका प्रभाव कृषि पर पड़ता है। जैसे कि तिरसठ से पचहत्तर फ़ारेनहाइट तापमान फसलों के विकास के लिए उपयुक्त होता है। तापमान की तरह ही वर्षा ही आवश्यक होता है कृषि कार्य के लिए। उसके क्या होता है, छोटे से पौधे से लेकर के उसके पकते तक की किसकी आवश्यकता होती है हमको, तापमान और वर्षा की आवश्यकता हो, यानी कि जल की आवश्यकता होती है। फिर पकते टाइम हमको ओला या पाला वगैरह की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि यह क्या कर देता है, फसल को खराब कर देता है। किसी प्रदेश में कौन कौन सी फ़सलें उत्पन्न की जाती है, इसका भी निर्धारण जलवायु द्वारा ही होता है। जिस क्षेत्र में उत्तम जलवायु होती है, यानी कि तापमान और वर्षा, ये सभी आर्द्रता, ये सभी उत्तम होती है, उस क्षेत्र में उसी प्रकार की कृषि की जाती है। वर्षा में कितनी फ़सलें ली जा सकती है, यानी कि वर्ष में कितनी फ़सलें, जिस क्षेत्र में क्या होता है, उपजाऊ मिट्टी जल की व्यवस्था होती है, उस क्षेत्र में दो फ़सल और तीन फ़सल ले जाते हैं एक वर्ष में। लेकिन जिन क्षेत्र में क्या होता है, इसकी व्यवस्था नहीं होती, उन क्षेत्र में केवल एक ही फ़सल ली जाती है। और कृषि का स्वरूप क्या होगा, इसका भी निर्धारण जलवायु ही करता है। यह सब क्या करता है, जलवायु पर निर्भर होता है। इस प्रकार क्या है, जलवायु भूगोल या जलवायु विज्ञान और कृषि भूगोल एक दूसरे से अंतर संबंधित है। जो सब्ज़ियाँ वगैरह है, फूल वगैरह है, ये सभी क्या होता है, जलवायु से प्रभावित होता है। जिन क्षेत्रों में क्या होता है, जलवायु एक निश्चित वो नहीं पाया जाता, उस क्षेत्र में क्या होता है, बागानी कृषि की जाती है। उसी प्रकार क्या है, ये सभी एक दूसरे से संबंधित है। अब हम अध्ययन करते हैं सेकंड टॉपिक का, कृषि और भू आकार की, ये दूसरे से कैसे संबंधित है। कृषि और भू आकार की, भू आकार की का मतलब क्या है, भू का आकार, भूमि का आकार कैसा है, पर्वतीय है, पठारी है, मैदानी है, किस प्रकार से भूमि का आकार, किसमें हम कर सकते हैं कृषि कार्य। ढाल प्रवणता अधिक है उसमें क्या कर सकते हैं हम, कृषि कार्य नहीं कर सकते, अधिक उच्च भूमि कृषि कार्य नहीं कर सकते। जो पठारी है उसमें क्या कर सकते हैं हम, पशुपालन वगैरह कुछ अन्य कृषि कार्य कर सकते हैं। जो मैदानी उसमें सबसे अधिक कृषि कार्य कर सकते हैं। इस प्रकार से क्या है, ये संबंधित है। फिर क्या है अगला, कृषि और रसायन शास्त्र, इसका अंतर संबंध कैसे है ये बताइए। तो आप सभी को पता है कि कृषि और रसायन शास्त्र में घनिष्ठ संबंध है, गहरा संबंध है। कृषि रासायनिक ज्ञान से डायरेक्ट जुड़ा हुआ है, यानी कि उनसे सीधी जुड़ी हुई है। मृदा की जो गुणवत्ता है, उपजों की क्षति पहुँचाने वाले जो कीड़े मकोड़े बीमारियाँ है, वो रासायनिक उपकरण उर्वरक वगैरह है, इनका उपयोग एवं कृषि उपजों के रख रखाव में दवाइयों की आवश्यकता पड़ती है। इनका सभी का अध्ययन हमें किसमें मिलता है, रसायन शास्त्र में मिलता है। अतः कृषि की जो शुरुआत से लेकर के अंत तक के कृषि औषधि की आवश्यकता भी बहुत ही आवश्यक है, अपरिहार्य है। मृदा की गुणवत्ता, विशेषकर मृदा में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, इनकी कमी के आधार पर निश्चित मात्रा में इनको ये सभी प्रदान की जाती है, ताकि इनकी जो उत्पादकता है उनको बढ़ाया जा सके या उनको एक निश्चित रूप में रखा जा सके, ताकि हमारा फसल क्या हो, सही हो। इस प्रकार से क्या है, रसायन शास्त्र का कृषि के लिए बहुत ही आवश्यक भूमिका निभाता है। एक पौधे का बीज डालने के लिए पूर्व मिट्टी परीक्षण करना आवश्यक है, क्योंकि उस मिट्टी में उस बीज का उत्पादन या प्रतिफूलन सही हो पाएगा कि नहीं, इसका पता हमें मिट्टी परीक्षण से ही पता चलेगा। और मिट्टी परीक्षण किसके माध्यम से होता है, रसायन के माध्यम से होता है। इसी प्रकार कीड़े मकोड़े के बचाव के लिए भी मृदा में रासायनिक तत्वों का प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से ये सभी क्या है, कृषि और रसायन शास्त्र एक दूसरे से संबंधित है। फिर अगला जो टॉपिक है वो है कृषि और मृदा विज्ञान। कृषि और मृदा विज्ञान एक दूसरे से कैसे संबंधित है, इसका अध्ययन करते हैं। मृदा कृषि की आधारशिला है। कृषि हम किसमें करते हैं? वो मृदा में ही कृषि कार्य करते हैं। हमारा जो कृषि होता है, इस मिट्टी में ही होता है। मृदा के उचित ज्ञान के बिना हम क्या कर सकते हैं? कृषि उत्पादन नहीं कर सकते। कृषि उत्पादन असंभव है। यदि हम पर्वतीय क्षेत्र में, यानी कि जहाँ पर वनस्पति उत्पादन के लिए उचित मृदा नहीं है, उस क्षेत्र में कृषि कार्य करेंगे तो क्या होगा? वहाँ पर केवल घास उत्पादित होगा, मुश्किल से वो भी। हमारा कृषि उत्पादन या फ़सल उत्पादन नहीं हो सकता, नहीं जनसंख्या का भरण पोषण हो सकता है, वो क्या हो जाएँगे? भूखे मर जाएँगे। इस प्रकार क्या है? कृषि और मृदा विज्ञान के घनिष्ठ संबंध है। एक उचित कृषि की आवश्यकता के लिए एक उचित प्रकार के मृदा की आवश्यकता होती है, जिसमें उचित प्रकार की उर्वरा होनी चाहिए। नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, मैग्नीशियम, लोहा, सल्फ़र आदि की जो विद्यमानता है वो पर्याप्त तो होनी चाहिए। यदि इनकी विद्यमानता नहीं होगी तो उस क्षेत्र में कृषि उत्पादन या फ़सल उत्पादन नहीं हो पाएगा। इस प्रकार से क्या है, मृदा विज्ञान और कृषि एक दूसरे से संबंधित है। फिर क्या है अगला, कृषि और वनस्पति शास्त्र। कृषि और वनस्पति शास्त्र एक दूसरे से कैसे संबंधित है, इसका अध्ययन करते हैं। कृषि और वनस्पति शास्त्र में घनिष्ठ संबंध है, क्योंकि हम क्या करते हैं, कृषि कार्य वनस्पति या पौधे के रूप में ही करते हैं। हमारा जो कृषि कार्य होता है वो किसके रूप में होता है, छोटे छोटे पौधे के रूप में होता है या वनस्पति के रूप में हम करते हैं। जो गन्ने वगैरह है वो क्या है, एक वनस्पति के रूप में, और जो धान वगैरह उत्पादित करते हैं वो पौधे के रूप में होता है। इस प्रकार से हम किसमें करते हैं, कृषि और वनस्पति शास्त्र दोनों का संबंध स्थापित करते हैं। प्राचीन कृषि जहाँ पर सीमित क्षेत्र में होता था वहाँ पर कुछ वनस्पति या पौधों का उत्पादन होता था। वे सीमाएँ आजकल टूट गई हैं। क्या हुआ है, जैसे जैसे समय का विकास होता है वैसे वैसे उसके परिणाम स्वरूप भी ये इसमें क्या हुआ, परिवर्तन होते गया। आज गेहूँ की कृषि निम्न अक्षांशों से लेकर के उच्च अक्षांश यानी कि पर्वत पठार मैदान सभी क्षेत्रों में हो रहा है। मानसूनी प्रदेश से लेकर के स्टेपी प्रदेश है वो उसमें भी हो रहा है। इस प्रकार से क्या है, इसमें विकास होते जा रहा है। वैज्ञानिक विका, विकास के परिणाम स्वरूप क्या हो रहा है, आज हर एक जलवायु प्रदेश में अनुकूल वनस्पति की खोज की जा रही है और उस जलवायु के अनुसार ही उस क्षेत्र में कृषि कार्य की जा रही है। तथा वनस्पति शास्त्री पौधों का आकार प्रकार वैज्ञानिक खोजों के परिणाम स्वरूप ही बदलने एवं फ़सल प्राप्त करने में भी क्या हुए हैं, सक्षम हो गए हैं। यानी कि अलग अलग जलवायु में किस प्रकार की कृषि का उत्पादन करें ताकि हमारा उत्पादन क्या हो, अधिक हो, स्वस्थ रहे और उचित मात्रा में हो। इसकी हम अध्ययन किसमें करते हैं, वनस्पति शास्त्र में करते हैं। किस जलवायु में किस प्रकार की वनस्पति उपयुक्त होगी, इस प्रकार की खोज वनस्पति शास्त्र में ही होता है। इस प्रकार से ये क्या है, एक दूसरे से संबंधित है। फिर अगला जो है वो क्या है, कृषि और समाजशास्त्र का।
तो कृषि और समाजशास्त्र का संबंध कैसे है? इन दोनों का बहुत ही गहरा संबंध है। कृषि के प्रकार, प्रतिरूप, प्रविधि के क्षेत्र सामाजिक तथ्यों से भली भांति प्रभावित होता है। सामाजिक व्यवस्थाओं का नियंत्रण कृषि पर निश्चित रूप से ही पड़ता है, देखने को मिलता है। जिस सामाजिक व्यवस्था में जिन कृषि वस्तु कृषिगत वस्तुओं की मांग होती है, वहाँ उसी प्रकार की कृषि उत्पादन होता है। जिन क्षेत्र में अनाज की अधिक मांग होगी, उस क्षेत्र में क्या होगा? अनाज की उत्पादन अधिक होगा। जिन क्षेत्र में मांस मछली की अधिक आवश्यकता होगी, उस क्षेत्र में पशुपालन, जीव जंतु उत्पादन अधिक होता है। इस प्रकार से क्या होता है? समाज क्या करता है? उसको प्रभावित करता है। यदि हम संसार की कृषि विशेषताओं का विश्लेषण करें तो हमें पता हो चलता है कि किसानों की जीवन प्रणाली अलग अलग है। उनके सामाजिक आर्थिक स्तर के अनुसार उस क्षेत्र की जो कृषि है वो परिवर्तित हो जाता है। उनके रीति रिवाजों, प्रथाओं के अनुसार उसमें परिवर्तन आ जाता है। तो इस प्रकार से क्या है, कृषि और समाजशास्त्र एक दूसरे से संबंधित है। फिर अगला जो है वो है कृषि और जनांकिकी। तो कृषि और जनांकिकी एक दूसरे से कैसे संबंधित है? तो कृषि और जनांकिकी बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये क्या होता है, एक दूसरे से प्रभावित होता है। जैसे कि कुछ फसल उत्पादन एवं पशु के रख रखाव के लिए मानव की आवश्यकता अधिक पड़ती है, यानी कि अधिक मानव श्रम की आवश्यकता पड़ती है। और सामान्यतः जहाँ जनसंख्या कम होती है वहाँ पर कृषि में सस्यों एवं उनके उत्पादन प्रविधि को ध्यान में रखा जाता है। उदाहरण के लिए न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका जैसे क्षेत्रों में मानव श्रम की अपेक्षा मशीनों का उपयोग अधिक किया जाता है। विश्व के जिन देशों में जनसंख्या सघन है वहाँ बस क्या किया जाता है, जीविकोपार्जन के लिए गहन कृषि अपनाई जाती है ताकि वहाँ की जनसंख्या की भरण पोषण की जा सके। यानी कि वर्तमान में क्या है, जनसंख्या में वृद्धि होती जा रही है जिन क्षेत्रों में, उन क्षेत्रों में अत्यधिक गहन कृषि अपनाई जा रही है। चावलों की कृषि अधिक की जा रही है, गेहूं का उत्पादन अधिक किया जा रहा है। जितना अधिक जनसंख्या बढ़ रहा है उतना ही अधिक उत्पादन लेने का प्रयास करना। इस प्रकार जनांकिकी और कृषि का आपस में गहरा संबंध है। फिर एक कृषि और अर्थशास्त्र का संबंध। तो कृषि और अर्थशास्त्र कैसे एक दूसरे से संबंधित है? तो आप सभी को पता है कि कृषि मानव का प्राचीन समय से ही क्या रहा है, व्यवसाय रहा है। मानव क्या करता है, अपनी उत्तम कृषि कार्य करते जो उत्पादित होता है उनको क्या करता है, एक बाजार केंद्र में ले जाता है। बाजार केंद्र में ले जाने के बाद क्या करता है, उसको उसको बेच करके आय प्राप्त करता है, अर्थ प्राप्त करता है, जो कि किससे संबंधित है, कृषि अर्थशास्त्र से संबंधित है। वो क्या करते हैं, कृषि के जो कच्चे माल है, पेड़ पौधे, उनसे क्या करता है, कागज वगैरह उद्योग स्थापित करता है, विभिन्न प्रकार की पुस्तकें बनाती है। इस प्रकार से क्या होता है, इसको व्यापार का माध्यम बनाते हैं। कच्चे जो खाद्य पदार्थ है उसको क्या करते हैं, पक्के खाद्य पदार्थों में परिवर्तित कर उसका उद्योग करते हैं। इस प्रकार से क्या है, वो एक दूसरे से संबंधित है। जो पशु है उनका पालन करके है, फिर क्या करते हैं, उसको एक औद्योगिक केंद्र में ले जा करके उनका अलग अलग प्रकार से खाना या खाद्यान्न सामग्री बना करके उसका व्यापार करते हैं। तो इस प्रकार से एक दूसरे से संबंधित है ये। फिर अगला क्या है? कृषि और इतिहास, ये एक दूसरे से कैसे संबंधित है इसका अध्ययन करते हैं। कृषि भूगोल के अध्ययन में कृषि उद्भव के साथ ही विभिन्न कालों में कृषि में विकास एवं उनके कारण की तुलना करने के लिए इसका अध्ययन किया जाता है कि कृषि प्रारंभ में कैसे की जाती थी, स्थानांतरित कृषि की जाती थी, अस्थायी कृषि की जाती थी। प्रारंभिक अवस्था में जो क्या था, जीविकोपार्जन कृषि की जाती थी, मछली पकड़ते थे, आगे आखेट करते थे, यानी कि शिकार करते थे, जीवन निर्वाह के लिए कृषि कार्य करते थे। बाजार उन्मुख कृषि की व्यवस्था नहीं थी उस समय। लेकिन वर्तमान में क्या है, वर्तमान की जो कृषि है वो व्यापारिक कृषि के अंतर्गत आता है, बाजार उन्मुख है। वो क्या करते हैं, कृषि का उत्पादन करके अपने खाने के लिए भी रखते हैं और उसको बेचते भी हैं बाजार केंद्र में ले जा करके। इस प्रकार क्या है, ये कृषि और इतिहास का घनिष्ठ संबंध है। प्रारंभ में कृषि किस प्रकार थी, वर्तमान में किस प्रकार है, इसका तुलनात्मक अध्ययन जो कृषि है और इतिहास है इसके अंतर्गत की जाती है। इस प्रकार से इन दोनों का गहरा संबंध है। तो इस प्रकार से हमारा कृषि और जो अन्य विषय है उनके साथ अंतर संबंध स्थापित होता है। तो आज के लिए इतना ही।